हेलो दोस्तों बेलकम बैक माई यूटूब चैनल बीपिएच इस्टोरीज पर मित्रवाज मैं आप सभी लोगों को रादस्तान की एक रहा समय जगा के बारे में बताने जा रहा हूँ जिसे लोग आज तक बेखबर हैं हमेंसे कई लोगों ने इसके बारे में सुना ही होगा पर इस मंदिर के बारे में अलग-अलग कहानिया बताई जाती है इस मंदिर के बारे में ऐसा कहा जाता है कि साम जलने के बाद इस मंदिर में कोई नहीं रुखता कि किराड़ी मंदिर राजस्तान के बार मेर जिले में हाथमा गाउं में इसकित है इसे 11 सताब्दी में बनाया गया था यह मंदिर इतना सुंदर बना है कि इस मंदिर को राजस्तान का सबसे खूल सूरत मंदिर कहा जाता है लेकिन 900 साल पुराना या मंदिर की तरफ कई लोगों का ध्यान नहीं गया है जिसके कारण या मंदिर उन्नाम अधेरे में छिपा हुआ या मंदिर में एक मंदिर शियू जी का है और दूसरा मंदिर बुश्यू जी का है इस मंदिर की दिवारों पर कला क्रतियां बनी हुई है जो आपको इतिहास की याद दिला दें। इस मंदिर के इतिहास के बाद इस मंदिर के रहशी के बारे में बताते हैं। वहां के लोगों के अनुसार आज से करीब 900 साल पहले यहां की राडू में फार्मार वंस के राज्य हुआ का सा था उच समय में एक दिन एक शाधू अपने कुछ शिश्यों के साथ यहां पर रहने को आई थी और यहां पर कुछ दिन बिताने के बाद उन्होंने सूचा की थो शाध घूमने के बाद उसी जगापट पहुचे तो उन्होंने अपने शिश्यों को कमदोर हालत में देखकर बहुत उस्सा होगी उन्होंने सारी गाउंवालों से कहा कि जिस जगापत इंसान की मदद नहीं करता तो उनको जीने का प्याहक है और तभी उन्होंने पूरे ग कुम्हारी के मूर्ती है इसलिए प्राचिये समय में लोग हमेशा साधू महात्माओं को खुश रखते थे इससर आपके बाद कोई भी साम ढलने के बाद उस मंदर में नहीं जाता तो दोस्तों यही थी हमारी कहानी आपको कहानी कैसी लगे बिलीच कमेंट बॉक्स में बता